Heat dome के बारे में डिस्कस करेंगे इस लेक्चर में। रिसेंटली हुआ क्या है, जो पैसिफिक ओशियन है उसके नॉर्थ वेस्ट पार्ट में और कनाडा के कुछ हिस्सों में, कनाडा जो कंट्री है उसके कुछ पार्ट्स में, हिस्सों में 47 डिग्री के अराउंड टेम्परेचर रिकॉर्ड किया, जिसकी वजह से वहाँ पे Heat wave जनरेट हो गई है, पैदा हो गई है। Heat wave आप गर्म हवाओं को बोल सकते हो। और ये किसकी वजह से हुआ है? Heat dome की वजह से। एक Heat dome एक फिनोमिना है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। ये क्रिएट हुआ, ये बना, उसकी वजह से गर्म हवाएँ चलने लगी और टेम्परेचर बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गया। पहले ये रीजन देखेंगे कहाँ पे हुआ है। ये कनाडा के कुछ हिस्सों में, और जो पैसिफिक ओशन है ये इसका ईस्टर्न पार्ट है और इधर वेस्टर्न पार्ट होगा। यानी कि देखो ये पूरब हो गया ईस्टर्न पार्ट और ये वाला हो गया वेस्टर्न पार्ट, पैसिफिक ओशन ही है ना ये, क्योंकि ये तो टू डी मैप है, पृथ्वी तो गोल है, इसको हम फोल्ड करेंगे तो ये वेस्टर्न पार्ट हो जाएगा, ये ईस्टर्न पार्ट हो जाएगा। तो पैसिफिक ओशन के नॉर्थ वेस्ट पार्ट में और कनाडा के कुछ हिस्सों में टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया अभी 47 डिग्री का अराउंड। तो ये होता कैसे है पहले ये जानेंगे। ये एक फिनोमिना स्टार्ट होता है जब टेम्परेचर में, ओशियन टेम्परेचर में, जो समुद्र में, सागर में जो टेम्परेचर है, तापमान है, उसमें स्ट्रॉन्ग चेंज हो जाता, हो जा, हो जाता है, मतलब उसमें बदलाव हो जाता है, तो ये फिनोमिना स्टार्ट होता है। ये कैसे होता है? कन्वेक्शन की वजह से। पहले कन्वेक्शन स्टार्ट होता है, जिसकी वजह से वार्म एयर जो होती है वो ऊपर उठने लगती है। जैसे आपको पता होगा जब गर्म हवा हो जाती है या जैसे पानी भी जब गर्म हो जाता है तो उसमें से भाप उठती है। तो यहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, क्योंकि आपको पता है ये है अर्थ, ये जीरो डिग्री इक्वेटर है, भूमध्य रेखा, ये twenty three and half degree latitude है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। और अभी सन कहाँ पे है? सूरज भाई साहब यहीं पे ही तो घूम रहा है अभी। ट्वेंटी फर्स्ट जून को कहाँ पे होता है? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे। तो अभी यहीं पे ही है, यहीं पे सूरज है, अभी इधर आना स्टार्ट किया है तो इस वाले एरिया में है। और ये कहाँ पे है? ये देखो कनाडा भी तो इस वाले एरिया में, ये twenty three and half degree हो गया ये वाला, ये वाला हिस्सा। और सन यहाँ पे, यानी कि यहाँ पे क्या हो रहा है अभी, यहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है क्योंकि सन ओवरहेड कर रहा है, इसके बिल्कुल डायरेक्टली ऊपर है सन, यहाँ पे सन यहाँ पे है बिल्कुल, तो यहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा होगा। टेम्परेचर जाना ज़्यादा होने की वजह से क्या होगा, कन्वेक्शन स्टार्ट हो जाएगा। कन्वेक्शन, कन्वेक्शन होता है एयर का ऊपर उठना, एयर का ऊपर राइज करना, तो ये कन्वेक्शन प्रोसेस स्टार्ट हो गया। ऐसे यहाँ पे राइज कर रही है और इसकी वजह से क्या हो रहा है, एयर राइज होने की वजह से क्या क्यों हो रहा है, क्योंकि ओशन का जो सरफेस है वो हीट हो रहा है सन की वजह से, बहुत ज़्यादा तापमान हो रहा है, तो एयर वार्म एयर राइज कर रही है। और राइज की वजह से क्या हो रहा है, ये ओशन सरफेस है, ओशन सरफेस से राइज हो रही है, तो यहाँ पे जैसे ये एयर राइज हो गई, राइज होकर ऊपर गई, अब यहाँ पे क्या चल रही है, जेट स्ट्रीम, जेट स्ट्रीम चल रही है।
जेट स्ट्रीम क्या है? जेट स्ट्रीम कुछ नहीं है, ये भी विंड ही है, विंड है, हवाएँ, ये लेकिन ऊपर चलती हैं। ये हमारा अर्थ है, अर्थ सरफेस, यहाँ से लगभग आठ नौ किलोमीटर की ऊंचाई पे चलती हैं, ऊपर स्पेस में, ये आसमान में चलती हैं। तो ये ऊपर चल रही हैं यहाँ पे भाई साहब, क्या चल रही हैं? जेट स्ट्रीम। जेट स्ट्रीम चल रही है, जैसे Heat wave की वजह से, मतलब हीट की वजह से यहाँ पे सरफेस, ओशन का सरफेस क्या हुआ, वार्म हुआ, गर्म हुआ। वार्म होने की वजह से ये वार्म जो एयर है, गर्म एयर है जो, ये ऊपर उठने लगी, कन्वेक्शन हो रहा है, ऊपर उठ रही है, यहाँ पे जेट स्ट्रीम चल रही है। जेट स्ट्रीम का नॉर्थ और साउथ में, ये नॉर्थ और साउथ में वहीं पे शिफ्ट होता रहता है जेट स्ट्रीम। तो ये क्या करेगी, ये जेट स्ट्रीम इसे ट्रैप कर लेगी। ट्रैप का मतलब है फंसा लेगी अपने आप में, जो ये ऊपर एयर वार्म एयर उठ रही है, और ये जैसे ही वार्म एयर उठ रही है इसको फंसा लेगी, नॉर्थ साइड लेके चली जाती है। और आपको पता है जेट स्ट्रीम तो वेस्ट डायरेक्शन से, पश्चिम से लेके पूरब में ये ब्लो कर रही है, फ्लो कर रही है, मतलब बह रही है। ये कहाँ से, वेस्ट से ईस्ट डायरेक्शन में जेट स्ट्रीम ऐसे चल रही है, जेट स्ट्रीम ऐसे चल रही है वेस्ट से ईस्ट, और इसे नॉर्थ साइड में ले गई है, और फिर वेस्ट डायरेक्शन से ईस्ट में चल रही है तो ईस्ट की तरफ ले आई। तो जैसे देखो यहाँ पे, यहाँ पे जेट स्ट्रीम चल रही है, ये नॉर्थ साइड में पहले इसे ले गई और फिर वेस्ट डायरेक्शन से ईस्ट में ले आई, ईस्ट में फिर कनाडा के पास ले आई, कनाडा की लैंड पे लाके इसे सिंक कर दिया। इसे सिंक करने का मतलब नीचे ले आई लैंड पे, और नीचे ले आई तो ये गर्म हवा है, यहाँ पे गर्म हवा आएगी तो फिर टेम्परेचर फिर इंक्रीज हो जाएगा। तो ये सारा, सारा प्रोसेस है, आगे पूरा समझेंगे हम अच्छे से। तो इसमें आगे होता क्या है, जो प्रिवेलिंग विंड्स हैं move the hot air east, इस एयर को ईस्ट की तरफ मूव करके लाती हैं, क्योंकि जो जेट स्ट्रीम है वो नॉर्थ शिफ्ट करती है। जेट स्ट्रीम जैसी नॉर्थ में जाती है, हमने अभी समझा, जेट स्ट्रीम नॉर्थ में शिफ्ट करेगी और इसे अपना वेस्ट डायरेक्शन से ईस्ट में मूव कर रही है तो ईस्ट की तरफ ले आएगी, पश्चिम की तरफ। तो इस एयर को जेट स्ट्रीम ट्रेप कर लेती है, फंसा लेती है, और ये फिर लैंड की तरफ लेके आती है और जहाँ पे सिंक कर जाती है, और जिसकी वजह से Heat wave जनरेट हो जाती है, गर्म हवाएं चलती हैं, क्योंकि गर्म हवा ये खींच के ले आई है जेट स्ट्रीम। जेट स्ट्रीम है क्या? जेट स्ट्रीम अभी तो बताया क्या है, jet stream narrow band of strong wind. आप डेफिनेशन में कैसे लिखोगे, jet stream are relatively narrow band of strong wind. Narrow band का मतलब छोटा, छोटा मान लो संकीर्ण, हिंदी में बोलते हैं संकीर्ण या छोटा। एक होता है ब्रॉड, ब्रॉड मतलब चौड़ा बड़ा, और ब्रॉड का ही ये एंटोनिम है नैरो, छोटा वाला। तो narrow band of strong wind, strong wind चल रही होती है यहाँ पे, तो एक नैरो बैंड ही होता है ये छोटा सा हिस्सा जो यहाँ पे विंड फ्लो कर रही होती है अपर लेवल ऑफ एटमॉस्फेयर में। एटमॉस्फेयर है जो हमारा वातावरण, उसके ऊंचाई पे ये जेट स्ट्रीम चल रही होती है, और ये वेस्ट से ईस्ट डायरेक्शन में चलती हैं जेट स्ट्रीम, और ये नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन में शिफ्ट करती रहती हैं। शिफ्ट क्यों करती हैं, कभी नॉर्थ में कभी साउथ में, क्योंकि देखो भाई साहब अभी जैसे यहाँ पे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे रहा था हमारा सन, और यहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, तो इन्हें जो जेट स्ट्रीम है उन्हें ठंडा वातावरण चाहिए। तो ये जब यहाँ पे सन आता है तो ये नॉर्थ की तरफ आ रहा है सन, यहाँ ट्रॉपिक ऑफ कैंसर में, तो ये भी नॉर्थ की तरफ शिफ्ट हो जाती है कुछ जे, जेट स्ट्रीम। और जब जैसे ही सन यहाँ इधर की तरफ आएगा ट्रॉपिक ऑफ कैप्रोन, कैप्रिकॉन की तरफ, तो अभी टेम्परेचर यहाँ ज़्यादा होगा, तो इन्हें ये थोड़ा साउथ की तरफ शिफ्ट हो जाती हैं, क्योंकि साउथ की तरफ भी जैसे आएंगी यहाँ पे टेम्परेचर कम है, क्योंकि ये तो कम टेम्परेचर में, लो टेम्परेचर में बिलो करती हैं। अब ये स्ट्रॉन्ग चेंज जो होता है ओशन टेम्परेचर में वेस्ट से ईस्ट डायरेक्शन में, यही रीजन है Heat Dome बनने का, Heat Dome बनने का यही रीजन है। हम इसे थोड़ा अच्छे से समझेंगे इस डायग्राम से। ये देखो Heat Dome का मतलब ये समझ लो एक लेयर बन गई, लेयर। ये देखो जो दिखाई दे रहा है ना आपको, ऐसा कुछ दिखाई नहीं देता है Heat Dome जब बन जाता है। ये एटमॉस्फेयर में क्या है, एक तरह से लेयर बन गई। लेयर किसकी बन गई, यहाँ पे हाई प्रेशर है, जो दबाव है, दबाव है यहाँ पे ज़्यादा है, हाई प्रेशर, हाई प्रेशर ज़्यादा है। हाई प्रेशर की वजह से क्या होता है, अब यहाँ पे भी जो कनाडा है, कनाडा है, कनाडा की लैंड पे जैसे उठेंगी कनाडा और यूएस, कनाडा और यूएस अमेरिका की लैंड पे यहाँ पे गर्मी जैसे ज़्यादा है तो वार्म एयर राइज करेगी, तो वार्म एयर राइज करने के बाद वो आसमान में जाएगी, ऊपर जाएगी और एटमॉस्फेयर को पार करना चाहेगी। लेकिन यहाँ पे तो हाई प्रेशर बना हुआ है, हाई प्रेशर बना हुआ है, ये कहेगा भाई साहब कहाँ जा रहे हो आप, ये विंड को दोबारा वापस भेज देगा, इससे टकरा के वापस आ जाएगी, तो ये इसी में ट्रैप हो जाएगी, फंस जाएगी, इसी में, इसी में फंस जाएगी। और यहाँ पे जब वार्म विंड, गर्म जो विंड है या एयर है, वार्म एयर फंसी रहेगी तो टेम्परेचर इंक्रीज कर देगी, टेम्परेचर इंक्रीज कर देगी तो फिर यहाँ पे गर्मी ज़्यादा और ज़्यादा बढ़ जाएगी, टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएगा। ये फिनोमिना चलता रहता है, तो इसे हम समझेंगे इससे। तो ये चीज़ याद रखना, ऐसा कुछ दिखाई नहीं देता है, बस एक क्या है लेयर सी बन जाती है। यहाँ पे हाई प्रेशर है, हाई प्रेशर की वजह से विंड पार नहीं हो पाती है, एटमॉस्फेयर से निकल ही नहीं पाती है। ये जो एयर जा रही है, वार्म एयर जा रही है, वार्म एयर ऊपर जा रही है कन्वेक्शन की वजह से। देखो वार्म एयर होएगी तो वो ऊपर उठेगी, ऊपर उठेगी, ये वार्म एयर इस, इस जो लेयर है पार ही नहीं कर पाती है इसको, ये ऐसा कुछ दिखाई नहीं देती। बस यहाँ पे मान लो हाई प्रेशर है, यहाँ पे लो प्रेशर है, और ये जैसे पार करेगी, ये यहाँ पे पार करना चाहेगी तो ये वापस आ जाएगी। तो ये क्या है, Heat Dome कब अकर होता है, जब एटमॉस्फेयर में हॉट ओशन एयर ट्रैप हो जाती है, एटमॉस्फेयर में फंस जाती है, उसकी वजह से एक Heat Dome बन जाता है इस तरह से। और ये समर में ही बनता है अधिकतर, गर्मियों में। और अभी गर्मी कहाँ पे, नदर्न हेमिस्फीयर पे है, नदर्न हेमिस्फीयर में। तो ये क्या होता है, जेट स्ट्रीम मूव करके ले जाती है, इसका शिफ्ट कर देती है नॉर्थवर्ड डायरेक्शन में। जेट, जेट स्ट्रीम हमने अभी देखा क्या है, और फिर उसकी वजह से हॉट और जो स्टेगनेंट एयर है वो एक्सपेंड करती है अपवर्ड की तरफ। जो हॉट एयर होगी वो ऊपर की तरफ आएगी, एक्सपेंड करेगी, लेकिन हाई प्रेशर और स्ट्रॉन्ग एयर प्रेशर की वजह से एयर क्या हो जाती है, नीचे आ जाती है फिर दोबारा से, और एक कैप बना लेती है। और एक कारण है ला नीना भी। ला नीना क्या होता है? ला नीना होता है, देखो ये वाला मैप देखो, यहाँ पे नॉर्मली क्या होता है, जो ये ईस्टर्न पार्ट है, पैसिफिक ओशन का ईस्टर्न पार्ट है, और ये सदर्न, ये है सदर्न अमेरिकन, मतलब ये है south, south America continent, south America continent के वेस्टर्न पार्ट पे, ये कॉन्टिनेंट का वेस्टर्न पार्ट है और ये साउथ पैसिफिक ओशन का ईस्टर्न पार्ट है। देखो पैसिफिक ओशन का तो ये ईस्टर्न पार्ट है ना, ये ईस्ट डायरेक्शन है और ये वेस्ट डायरेक्शन है, लेकिन कॉन्टिनेंट का वेस्ट पार्ट है, कॉन्टिनेंट का वेस्ट पार्ट है, ये समझ गए ना आप, कॉन्टिनेंट का वेस्ट है और साउथ पैसिफिक ओशन का ईस्ट पार्ट कैसे है, क्योंकि इसकी डायरेक्शन तो इधर ईस्ट है और इसकी वेस्ट है, लेकिन कॉन्टिनेंट की इधर ईस्ट है और कॉन्टिनेंट की इधर वेस्ट डायरेक्शन है। तो पैसिफिक ओशन की इधर ईस्ट हो गई, लेकिन कॉन्टिनेंट है जो साउथ अमेरिका इसकी, इसकी वेस्ट डायरेक्शन है पश्चिम। तो यहाँ पश्चिम डायरेक्शन में, वेस्ट डायरेक्शन में क्या होता है, यहाँ पे नॉर्मल टेम्परेचर होता है, क्योंकि यहाँ पे पेरू जो करंट है यहाँ पे आ रहा होता है, पेरू करंट फ्लो कर रहा होता है। करंट आप जानते हो, ओशियन करंट की बात कर रहे हैं हम, ओशियन करंट। ओशियन करंट क्या होता है, पानी का ग्रेजुअली फ्लो करना, धीरे धीरे पानी का चलना ही करंट है। तो यहाँ पे करंट फ्लो कर रहा होता है पेरू करंट, जिसकी वजह से नॉर्मल टेम्परेचर होता है, लगभग ठंडा ही रहता है। लेकिन क्या होता है, कुछ एबनॉर्मल सिचुएशन आ जाती है और ज़्यादा ठंडा हो जाता है, कोल्ड हो जाता है और ज़्यादा कोल्ड। उसकी वजह से क्या होता है, लानीना, उसको बोलते हैं लानीना। जब टेम्परेचर नॉर्मल से ज़्यादा ठंडा रहे, नॉर्मल से ज़्यादा ठंडा रहे तो उसे बोलेंगे, मतलब टेम्परेचर कम रहे नॉर्मल से, तो उसे बोलेंगे लानीना सिचुएशन। तो लानीना सिचुएशन की वजह से भी क्या टेम्परेचर कम रहेगा, टेम्परेचर कम रहेगा यहाँ पे, क्योंकि ठंडा रहेगा यहाँ पे, जो यहाँ पे एटमॉस्फेयर में, और उसकी वजह से हाई प्रेशर हो जाता है, और हाई प्रेशर एक्सपेंड करता है, हाई प्रेशर एक्सपेंड करता है इधर उधर, तो यहाँ तक चला जाता है ये हाई प्रेशर। और हाई प्रेशर की वजह से क्या होता है, हाई प्रेशर की वजह से एक लेयर सी बन जाती है जो क्या करता है, टेम्परेचर को ट्रैप कर लेता है। और वही क्या है, वही क्या है, हीट जो ये जा रही है वार्म एयर, उसको ट्रैप कर लेता है, ऊपर जा रही होती है उसे नीचे भेज देता है। इस प्रोसेस में जैसे ही कन्वेक्शन होता है, हॉट एयर ऊपर जाती है तो वो फंस के रह जाती है और दोबारा बैक डाउन नीचे आ जाती है, पुश कर देता है उसको प्रेशर। और इसकी वजह से क्या है, ये डोम बन जाता है और एयर सिंक कर जाती है, कंप्रेस कर जाती है और हीट जनरेट होती है, हीट जनरेट होती है और इसी की वजह से Heat wave जनरेट हो जाती है, Heat wave, गर्म हवाएँ चलने लगती हैं। तो यही प्रोसेस होता, होता रहता है, जितना ज़्यादा टेम्परेचर हॉटर रहेगा उतना ही ज़्यादा Heat dome बनेगा। ये, ये सारा प्रोसेस है। तो ये बस इसमें इतना है कि हाई प्रेशर और लानीना, लानीना की वजह से हाई प्रेशर और इंक्रीज हो जाता है और उसकी वजह से क्या है, हीट ट्रैप हो जाती है, फंस के रह जाती है इसमें, जिसकी वजह से टेम्परेचर राइज हो जाता है। तो अब समझेंगे हम यहाँ पे ये वेस्टर्न पैसिफिक जो ओशन है उसका टेम्परेचर इंक्रीज करता है। वेस्टर्न पैसिफिक हमने अभी देखा, ये वाला पार्ट वेस्टर्न पैसिफिक, ये वाला पार्ट, ये इसका टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है और इंक्रीज हो जाता है कुछ पास्ट, मतलब ऐसा भी देखा गया, अभी सर्वे हुई है। ये तो हुआ Heat Dome के जो बना वेस्टर्न पैसिफिक में ओशन टेम्परेचर बढ़ने की वजह से ये हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो वेस्टर्न पैसिफिक है, वेस्टर्न पैसिफिक में हीट ज़्यादा होगी, ज़्यादा गर्म होगा, ये ऊपर जाएगी वार्म एयर, वार्म एयर ऊपर जाएगी तो जेट स्ट्रीम इसे यहाँ से वेस्ट से ईस्ट डायरेक्शन में खींच के लेके आएगी। ये तो देखा हमने, लेकिन नॉर्मली भी स्टडी एक अध्ययन हुआ, रिसर्च हुआ, उसमें ये देखा गया कि वेस्टर्न पैसिफिक जो ओशन है उसका टेम्परेचर जनरली कुछ पास्ट फ्यू डिकेड में, कुछ दशकों में देखा गया कि वो इंक्रीज हो गया है, इंक्रीज हो गया है। ईस्टर्न पैसिफिक, ईस्टर्न पैसिफिक जो ओशन है, ये वाला ईस्टर्न पैसिफिक ओशन है, इससे कुछ ज़्यादा देखा गया, इससे इस वाले पार्ट से यहाँ वेस्टर्न पैसिफिक में ज़्यादा टेम्परेचर इंक्रीज हो गया कुछ क्लाइमेट चेंज की वजह से। इसकी वजह से क्या है, Heat Dome है जो Heat Dome, ये क्या है, क्लाउड बनने से भी रोकता है। क्योंकि देखो आपको पता है जब वार्म एयर जब ऊपर जाती है तो उसका कंडेंसेशन होता है। हमने क्लाउड फॉर्मेशन में ये समझा हुआ है, आपने नहीं देखा तो geography की प्लेलिस्ट में जाकर आप लेक्चर देख सकते हो। जब वार्म एयर ऊपर जाती है तो कंडेंसेशन होता है, यानी कि कंडेंसेशन क्या होता है, वाटर वेपर फॉर्म में होता है, गैस की फॉर्म में, वो लिक्विड में चेंज हो जाता है, लिक्विड में। ये सारा प्रोसेस हमने समझा हुआ है, दोबारा नहीं समझाऊंगा मैं। तो कंडेंसेशन जैसे ही होता है तो जब क्लाउड बनते हैं, लेकिन वार्म एयर तो ऊपर जा ही नहीं पा रही है और ज़्यादा ऊपर कि वो ठंडी हो पाए, उससे पहले तो हाई प्रेशर की जो लेयर बनी हुई है, Heat Dome बना हुआ है, उसे नीचे डाल देता है। तो इससे क्या हुआ है, क्लाउड भी नहीं बन पाता, बादल भी नहीं बन पाते। और ये क्या होता है कि ये जो रेडिएशन आती है सन से, सन से जो रेडिएशन आ रही है, सन से जो टेम्परेचर आ रहा है, वेव आ रही है, किरणें आती हैं, उसे वो आने देता है, वो नीचे आ रही हैं लेकिन वार्म एयर ऊपर नहीं जा रही। अब एक बात बताओ, यहाँ पे इनपुट हो रहा है, सन की लेयर आ रही है, सन की जो किरणें आ रही हैं, हीट आ रही है सन से, लेकिन ये बाहर नहीं निकल पा रहा। तो बाहर नहीं निकल पा रहा तो यहाँ पे हीट तो भाई साहब बहुत ज़्यादा हो जाएगी, हीट आती जा रही है और बाहर नहीं निकल रही। ऐसे समझ सकते हो जैसे एक बंद गाड़ी है, बंद गाड़ी है, शीशे वीसे गर्म है, अब वहाँ से हीट तो आ रही है, आप देखना बिल्कुल शीशे गर्म, मतलब बंद गाड़ी करके बैठ, मतलब बिल्कुल बंद कर लेना शीशे वगैरह जो मिरर होते हैं गाड़ी के, कार के किसी के भी, आप कार में बैठना उसके शीशे वगैरह बंद कर लेना और एसी नहीं चलाना, फैन नहीं चलाना उसमें, तो धूप में खड़े कर देना उसे, बिल्कुल सन में, सन के नीचे धूप में खड़ी कर देना गाड़ी को, अपनी कार को, और शीशे बंद कर लोगे तो देखोगे कुछ देर में वहाँ पे हीट बहुत ज़्यादा हो गई है। वो क्यों होती है? क्योंकि देखो बाहर से तो क्या है, आ रही होती है सन की किरणें, लेकिन वो अंदर से बाहर नहीं निकल पाती। ये ही कुछ ऐसा प्रोसेस होता है Heat dome में, मतलब बाहर से आ रही है हीट लेकिन अंदर से बाहर नहीं जा पा रही है, तो इसकी वजह से टेम्परेचर बढ़, बढ़ जाता है। तो हीट जो डोम है ये हाई प्रेशर की वजह से होता है, जिसकी वजह से एक ऐसे हो जाता है जैसे लीड ऑन पोर्ट, जैसे जो बर्तन होता है ना, बर्तन पे ढक्कन रख देते हैं, जैसे घड़ा है, घड़ा है जिसमें भाई साहब पानी रखा रहता है, ये घड़ा, इस पे जैसे ढक्कन रख दिया हो, ऐसे प्रोसेस ऐसा बन जाता है जो हीट को ट्रैप कर लेता है। और ये मोस्ट प्रोबेबली होता है लानीना के टाइम पे, जब जैसे 2021 है, ये भी लानीना ईयर है। अब वहाँ पे क्या है, पैसिफिक ओशन में लानीना कंडीशन बन रही है, मतलब नॉर्मल से कम टेम्परेचर है, कोल्ड है वहाँ पे, कहाँ पे, ईस्टर्न पैसिफिक ओशन में, ईस्टर्न पैसिफिक ओशन में लानीना की कंडीशन बन रही है, तो इसलिए Heat dome भी बन रहा है। और जो वाटर है ये ईस्टर्न पैसिफिक ओशन में ज़्यादा कूल हो जाता है और वेस्टर्न पैसिफिक ओशन में वार्म हो जाता है। तो ये देखो, ये ही स्टेटमेंट में देके पूछ लेगा कि वार्म वाटर कहाँ रहेगा, कूल कहाँ पे रहेगा, क्योंकि लानीना बन रहा है यहाँ पे, यानी कि लानीना यहाँ पे बन रहा है, नॉर्मल से टेम्परेचर कम रहेगा तो कूल वाटर रहेगा ईस्टर्न पैसिफिक ओशन में, पैसिफिक का ईस्टर्न, और वार्म वाटर, गर्म वाटर कहाँ पे रहेगा, वेस्टर्न पैसिफिक ओशन में। तो ये आपको याद रखना है, वार्म वाटर वेस्टर्न पैसिफिक में और ईस्टर्न पैसिफिक में कूल वाटर रहेगा। अब ये Heat wave थोड़ा पढ़ लेते हैं क्या होती हैं। गर्म हवाएं, ये ऐसा एक समय होता है, एक पीरियड होता है जिसमें नॉर्मली हाई टेम्परेचर होता है, नॉर्मल मैक्सिमम टेम्परेचर से ज़्यादा होता है, और ये लगभग दो दिन से ज़्यादा एग्जिस्ट करता है, लास्ट करता है, लास्ट का मतलब एग्जिस्ट करता है, दो दिन, दो दिन से ज़्यादा यहाँ टेम्परेचर ज़्यादा रहता है, दो दिन से ज़्यादा टेम्परेचर हाई रहेगा, नॉर्मल से ज़्यादा हाई रहेगा, उसी को बोलते हैं Heat wave. Heat wave बोलते हैं। Heat wave क्या होती है, ये मार्च और जून के बीच में जनरली अकर होती हैं, मतलब अकर होता है, पैदा होती हैं, बनती हैं मार्च और जून के महीने के बीच में। लेकिन कभी-कभी कुछ रेयर केस में क्या होता है, जुलाई तक भी ये एक्सटेंड हो जाती हैं, जुलाई के महीने में भी Heat wave बन जाती हैं। और ये क्या होता है, या तो जब Heat wave बनती है या तो हाई ह्यूमिडिटी रहेगी या नहीं रहेगी, विद और विदाउट हाई ह्यूमिडिटी रहेंगी। और इनका यह क्या होता है, ये बहुत सारे एरिया को घेर लेती हैं, लार्ज एरिया को, और पीपल को नुकसान पहुंचाती है, जो लोग रहती है उनको नुकसान पहुंचाती है, क्योंकि भाई साहब हीट जब ज़्यादा गर्म रहेगी तो नुकसान तो होगा ही। तो क्या-क्या नुकसान होते हैं, क्या-क्या इम्पैक्ट होता है, प्रभाव पड़ता है ह्यूमंस पे, तो ये देखेंगे। और ये Wet bulb Temperature भी क्या है, इसे भी डिस्कस करेंगे। देखो जब तक क्या है, बॉडी में स्वेट आएगा, पसीना आएगा किसी की बॉडी में, और अगर वो सूख जाएगा, अगर वो सूख जाएगा, पसीना आएगा, इवोपरेट हो जाएगा, वाष्पित हो जाएगा, तो बॉडी कूल रहेगी, ठंडी रहेगी। लेकिन कंडीशन ऐसी हो, पसीना आए और वो ड्राई ना हो, इवोपरेट ना हो, आपकी बॉडी पे ही जमा रहे, आपकी बॉडी गीली गीली रहे, तो ये कब कंडीशन होती है, जब ह्यूमिडिटी हाई हो रहती है, टेम्परेचर में ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी का क्या मतलब होता है, ह्यूमिडिटी का मतलब होता है आपका आर्द्रता, आर्द्रता ज़्यादा रहती है। और आर्द्रता क्या है? मॉइस्चर इन द एयर, कि एयर में पानी ज़्यादा रहता है, मॉइस्चर, मॉइस्चर फॉर्म में, वाटर, वाटर वेपर जो है मॉइस्चर फॉर्म में एयर में, एयर में रहता है, ज़्यादा रहता है, तो उसे बोलते हैं ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है। तो जब ह्यूमिडिटी ज़्यादा रहती है तो क्या होता है, जो आपका पसीना आता है बॉडी पे, स्वेट आता है, वो सूखता नहीं है, ड्राई नहीं होता, इवोपरेट नहीं होता। तो यही कंडीशन है Wet bulb Temperature की। Wet bulb Temperature है एक लिमिट है हीट और ह्यूमिडिटी की, जो जिसमें ऐसी लिमिट है कि ह्यूमंस उस लिमिट से ज़्यादा उसे हाई टेम्परेचर को टॉलरेट नहीं कर सकते। तो Wet bulb Temperature क्या हो गया, हीट और ह्यूमिडिटी की वो कंडीशन है जिसे ह्यूमन बॉडी टॉलरेट यानी कि बियर नहीं कर सकती, सहन नहीं कर सकती, ऐसा टेम्परेचर, इतना हाई टेम्परेचर जिसे ह्यूमन बॉडी सहन ना कर सके, वही है Wet bulb Temperature. अब ये टेम्परेचर जब Wet bulb Temperature से ज़्यादा रहेगा, मतलब जिसे ह्यूमन बॉडी टॉलरेट नहीं कर सकती, टॉलरेट का मतलब है सहना, सहन करना, जब टॉलरेट नहीं कर सकती ह्यूमन बॉडी उस टेम्परेचर को, तो हीट बहुत ज़्यादा हो जाती है, जिसकी वजह से बीमारी हो जाती है, इलनेस हो जाती है, हीट स्ट्रोक हो जाता है, heat stroke, heat exhaustion, sunburn, आपकी बॉडी क्या है, सनबर्न हो जाएगा, मुंह जल जाएगा, हीट रैशेस बन जाएंगे, हीट स्ट्रोक मतलब आपके फेस पर रेड रेड सा हो जाएगा, और ये बहुत ही खा-, हानिकारक भी हो सकते हैं, घातक हो सकते हैं, फैटल हो सकते हैं। Heat dome के इफेक्ट क्या हैं, प्रभाव क्या हैं, ये होता है देखो, जो भी आदमी यहाँ पे रह रहे हैं और एयर कंडीशनर नहीं है, यानी कि उनके घरों में एसी नहीं है, तो क्या है, टेम्परेचर उन्हें बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाएगा, उसकी वजह से फैटलिटी हो सकती है, लोग मर भी सकते हैं यहाँ पे। और हीट जब ट्रैप हो जाती है, इसकी वजह से क्रॉप भी डैमेज हो जाती है, क्योंकि देखो जब जहाँ पे ठंडे वातावरण की क्रॉप है उन्हें ठंड चाहिए और हीट यहाँ पे ज़्यादा हो गई तो जो वहाँ फसलें हैं वो डैमेज हो जाएंगी, डिस्ट्रॉय हो जाएंगी, नष्ट हो जाएंगी। और जो वेजिटेशन है, पेड़ हैं वहाँ पे, ट्री वगैरह, प्लांट वगैरह, उनको भी नुकसान होगा और ड्रॉट की कंडीशन क्रिएट हो जाएगी। ड्रॉट का मतलब है सूखा, सूखा पड़ जाएगी वहाँ पे, पानी वानी सूख जाएगा, क्योंकि हीट जब ज़्यादा होगी पानी भी इवोपरेट हो जाएगा, सूख जाएगा वहाँ पे। और जो हीट जब ज़्यादा होगी इसकी वजह से एनर्जी की डिमांड भी राइज होगी। एनर्जी का मतलब बिजली, ये समझ लो इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड, क्योंकि भाई साहब हीट ज़्यादा रहेगी, फैन वैन ज़्यादा चलेंगे, ज़्यादा डिमांड बढ़ेगी, एसी ज़्यादा चलाएंगे लोग, जिन्हों को घरों में एसी है वो तो एसी चलाएंगे ही। और इसकी वजह से एनर्जी की डिमांड बढ़ेगी, जिसकी वजह से डिमांड बढ़ेगी तो रेट्स हाई हो जाएंगे, उनके दर ज़्यादा हो जाएंगे पर यूनिट जो बिजली आती है। अब Heat dome क्या है, अगर ये Heat dome जो रहेगा, Heat dome जो बनेगा, हीट ज़्यादा रहेगी। अब हीट ज़्यादा रहेगी इसकी वजह से क्या है, वाइल्ड फायर भी हो सकती है, जंगलों में आग भी लग सकती है, फॉरेस्ट फायर हो सकती है और बहुत सारी लैंड डिस्ट्रॉय हो सकती है। ये हर साल लगभग यूएसए में होता है Heat dome की वजह से, अमेरिका में। अब क्लाइमेट चेंज और Heat dome का क्या थोड़ा रिलेशन है, इसे भी देख लेते हैं। जो वेदर साइंटिस्ट हैं, मतलब मौसम वैज्ञानिक हैं, जो मौसम के बारे में जानकारी देते हैं, उन्होंने कहा है क्लाइम, क्लाइमेट चेंज का जो प्रभाव है हीट वेव्स पे भी पड़ रहा है। क्लाइमेट चेंज की वजह से हीट वेव ज़्यादा, ज़्यादा जनरेट हो रही हैं। एक स्टडी थी National ocean and atmospheric administration की एक स्टडी है 2017 की। इसने कहा है कि जो यूएस का एवरेज टेम्परेचर है वो नाइनटीन सेंचुरी में जो था उससे ज़्यादा इंक्रीज हो गया है। जो लेट नाइनटीन सेंचुरी में था उससे ज़्यादा यूएस का जो एवरेज टेम्परेचर है अमेरिका का वो इंक्रीज हो गया, बढ़ गया है, इस स्टडी ने बोला था, इस एडमिनिस्ट्रेशन ने। तो यही था बस इस लेक्चर में इसके बारे में।